Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम flat round collar A line kurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को लंबाई में फोल्ड किया है। यहाँ पर ये डबल फोल्ड है और यहाँ पे ये फोल्ड साइड है और ये इसकी चौड़ाई है। अभी हम इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमें कपड़े को फोर फोल्ड करना है। यहाँ पे ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और इसकी लेंथ हमने ली है फोर्टी एट इंच। अभी यहाँ पे ऊपर की तरफ जो फोल्ड वाली साइड है यहीं से हम मार्किंग करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो फोल्ड वाला कपड़ा निकलेगा इसी में से हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। अभी यहाँ पर शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच। अभी यहीं से हम आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin ले लेना है, तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। अभी हम शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी इस निशान को हम क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे नीचे बॉटम तक। अभी बॉटम में हम तीन इंच पे मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे, इससे साइड से कोने नहीं निकलेंगे। अभी हमें आर्मोल ड्रॉ करना है तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप दे देना है। ये बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ साढ़े तीन इंच कॉलर के लिए और नेक डीप मैं ले रही हूँ यहाँ पर साढ़े सात इंच। तो यहाँ पर हमारा नेक डीप साढ़े सात इंच तक रहेगा। उसमें से साढ़े चार इंच पर हम मार्क करेंगे, यहाँ तक हमारा कॉलर लगेगा। यहाँ पे भी हम साढ़े तीन इंच पे मार्क करके एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे।
यहाँ से हम स्लिट रखेंगे और बैक के लिए हमें सिर्फ हाफ इंच पे मार्क करना है और राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्म होल कट करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। यहाँ पे जो कपड़ा बचा है इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है, तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फुल फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पे ये फोल्ड साइड है। अभी यहाँ पर हम स्लीव्स की ब्रॉडनेस लेंगे, तो वो मैं ले रही हूँ टेन इंच पे। अभी यहाँ से हम डाउन तीन इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव्स का शेप दे देंगे। अभी स्लीव्स की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगाना है। उसके बाद हमें स्लीव्स को ओपन करके रखना है। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हम स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। यहाँ पर हम वी शेप बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने कैनवास पेपर लिया है। इसकी विड्थ है टू इंच और लेंथ है फोर इंच। इसे हम फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ पर हम तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद हमें हल्का सा वी शेप ड्रॉ करना है यहाँ से और इसकी कटिंग कर लेनी है।
तो इस तरह से हमने कैनवास पे इसकी कटिंग कर ली है। अभी हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसके ऊपर हमें इसको रखना है और प्रेस से चिपका लेना है। तो हमने इसको चिपका लिया है। अभी इसके बाहर से हमें हाफ हाफ इंच का मार्जिन छोड़ना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। उसके बाद इसको फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है तीनों साइड में। तो हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अभी हम इसको इसके ऊपर रखेंगे। सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए रखना है और यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे। उसके बाद वी शेप में सिलाई लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी हमें यहाँ पर एक कट लगा लेना है। अभी हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लिया है। अभी हम बैक का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हमें कॉलर की कटिंग करनी है। तो फ्रंट का सेंटर और बैक का सेंटर इस तरह से पकड़ते हुए हम इसको फोल्ड करके रखेंगे। तो कॉलर के लिए हमने ये कैनवास पेपर लिया है और इसकी जो विड्थ है वो ट्वेंटी इंच है और लेंथ है सेवन इंच। अभी हम इसको फोल्ड करके रखेंगे और ये फोल्ड साइड है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे तो ये हिलेगा नहीं। तो यहाँ पे ये फोल्ड साइड है और यहाँ पे ये ओपन साइड है। यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। उसके बाद हमें इसको इस तरह से रखना है इसके ऊपर। तो जो लाइन हमने ड्रॉ की है वो हमारी शोल्डर वाली लाइन होगी। तो बैक नेक को हमें हाफ इंच डीप रखना है क्योंकि हमने हाफ इंच का कट किया था बैक नेक। और यहाँ पर हमें पिन लगा लेना है। उसके बाद इसको हम इस तरह से सरकाते हुए अपनी तरफ कर लेंगे फ्रंट पार्ट को। तो इसको हमें एकदम इस तरह से रखना है। ये देखिए यहाँ पे ये सीधा होना चाहिए। और अभी यहाँ पर भी हम एक पिन लगा लेंगे। उसके बाद हमें इसकी मार्किंग कर लेनी है इसी शेप में। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है। तो यहाँ तक ये हमारा कॉलर होगा।
अभी पिन हटा देंगे। तो ये जो साइड है हमारी, ये हमारी नेक में अटैच होगी। अभी हमें कॉलर की विड्थ लेनी है तो वो मैं ले रही हूँ वन इंच। उसके बाद इन सारे पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अब यहाँ से हम हल्का सा कर्व शेप देंगे। तो इस तरह से कॉलर की मार्किंग हो गई है। अभी हम पिन बीच में लगाएंगे और कॉलर की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कॉलर की कटिंग कर ली है। अभी हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसको हमने उल्टा रखा है। अभी इसके ऊपर हमें कॉलर को रखना है और प्रेस से चिपका लेना है। तो हमने इसको प्रेस से चिपका लिया है। उसके बाद यहाँ से हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हमें इसको फोल्ड करते हुए प्रेस कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने फोल्ड करते हुए प्रेस कर लिया है। आप यहाँ पर ग्लू से चिपका भी सकते हैं। अभी हमने एक दूसरा फैब्रिक का पीस लिया है, इसके ऊपर हम इसको रखेंगे। दोनों फैब्रिक की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है। उसके बाद इसी शेप में हमें नीचे वाले कपड़े की भी कटिंग कर लेनी है। तो देखिए सेम शेप में हमने उसकी भी कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर देखिए जो हमने फोल्ड किया हुआ फैब्रिक है तो नीचे वाला फैब्रिक भी हमारा उतना ही होना चाहिए जितना कि हमें सिलाई में लगेगा। उसके बाद यहाँ पर हम इसको फोल्ड करते हुए अंदर वाली साइड सिल देंगे। तो देखिए जिस तरफ कैनवास लगा है ना, वही साइड हम फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। और पूरे में हमें स्टिच करना है। यहाँ पे हम कैनवास के ऊपर स्टिच नहीं करेंगे, साइड में स्टिच करेंगे। दूसरे एंड में भी हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अभी क्वार्टर इंच का मार्जिन छोड़ना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है।
तो हमने कट कर लिया है। यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे और उसके बाद हम कॉलर को सीधी साइड में टर्न करेंगे और इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो हमने इसको प्रेस कर लिया है। अभी हमने कुर्ती को उल्टा रखा है तो बैक पार्ट के सेंटर में हमें निशान लगा लेना है और कॉलर के सेंटर में भी हमें निशान लगा लेना है। अभी जिस तरफ कैनवास नहीं लगा है वो साइड हमें स्टिच करनी है कुर्ती में। तो सेंटर से सेंटर को मिला लेना है और यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे सबसे पहले। उसके बाद दूसरे कॉर्नर पर भी पिन लगा लेंगे फ्रंट के और यहाँ पे भी पिन लगा लेंगे। उसके बाद हमें पूरे राउंड में इसको स्टिच करना है। तो हल्के हाथों से हम इसको स्टिच करते जाएंगे। तो इसे खींचना नहीं है, हल्के हाथों से स्टिच करते जाना है तो एकदम बराबर लग जाएगा ये। उसके बाद सीधी साइड में टर्न करना है कॉलर को। तो हमने कॉलर को स्टिच कर लिया है। अभी हम कुर्ती को सीधी साइड में टर्न करेंगे और कॉलर को भी सीधी साइड में टर्न कर लेंगे। तो यहाँ पे रॉ एजेस को अंदर करना है और इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें स्टिच करते जाना है पूरे राउंड में। तो सबसे पहले पूरे में हम फोल्ड करते हुए पिन लगा लेंगे तो स्टिच करते टाइम पे झोल नहीं आएगा और आसानी से हम इसको स्टिच कर पाएंगे।
तो देखिए इस तरह से ये हमारा कॉलर लग गया है और बैक साइड में भी अच्छी फिनिशिंग आई है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से हम दूसरा स्लीव्स भी स्टिच कर लेंगे और स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे। तो हमने दोनों साइड में स्लीव्स को अटैच कर लिया। उसके बाद हम इसको उल्टा करेंगे और दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।